Hello student, last time we discussed igneous rock. Today's topic is sedimentary rocks. आज हम सेडिमेंट्री रॉक्स के बारे में पढ़ेंगे। The word sedimentary is deserved from the Latin word sediments, यानी कि जो हम देखते हैं कि जो सेडिमेंट्री जो वर्ड है, यानी कि जो अवसादी जो शब्द है, वो लैटिन जो लैंग्वेज है, लैटिन लैंग्वेज के सेडामेंट जो शब्द है उससे लिया गया है। Which means which means settle settling, उसका अर्थ होता है सेटलिंग यानी कि व्यवस्थित होना, एक, एक तरीके से सेट होना, यानी कि कहीं पर हम व्यवस्थित हो जाते हैं उसको हम सेडामेंट्री कहते हैं। रॉक्स, रॉक्स हमने पढ़ी थी कि तीन टाइप्स की रॉक्स होती है, igneous rock, sedimentary rocks and metamorphic rocks. ये तीन तरीके की अलग-अलग जो रॉक्स हमें देखने को मिलती हैं। Rocks of the earth surface are expose the denudation agent and are broken up into various size of fragments. यानी कि जो रॉक्स होती हैं, जो चट्टानें होती हैं, हमने देखा तीन टाइप्स की जो रॉक्स होती हैं उनके वो अपने आप में जो विभाजित होने से उनका विभिन्न भिन्न आकार यानी कि उनके जो अलग-अलग जो साइज़ है उसमें वो डेवलप हो जाती हैं, क्योंकि वो आपस में जो डिवाइड हो जाती है, इसके कारण ब्रॉक यानी कि टूटने के कारण, विभाजित होने के कारण उनका जो साइज़ होता है वो अलग-अलग हो जाता है। Such for forme forments are transported by different exogenous agencies and deposit, यानी कि जो ये भिन्न भिन्न आकार के जो चीज़ें होती हैं वो अलग-अलग जो एजेंसीज यानी कि जो उपखंड होते हैं उसके अलग-अलग जो पार्ट होते हैं उसमें वो डिवाइड हो जाती है, अलग-अलग पार्ट्स में उनको डिवाइड कर दिया जाता है और वो अलग-अलग बन जाती हैं, उसका परिणाम अलग-अलग हमें देखने को मिलता है। They deposit through composition turn into rock, और इसके कारण ही जो रॉक्स होती हैं, चट्टानें होती हैं, उनका निर्माण होता है। The process is called lith lithification. जो इसकी जो प्रक्रिया होती है उसे हम लिथिफिकेशन यानी कि जो शील, शील भवन, लिथिफिकेशन के नाम से भी जानते हैं। This process is called lithification. The many sedimentary rocks, the layer is deposit, retain their characteristics. यानी कि जो अलग-अलग बहुत सी ऐसी जो, जो सेडिमेंट्री रॉक्स होती हैं उनकी अपनी अपनी अलग-अलग जो कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि विशेषताएँ होती हैं और इन विशेषताओं का कारण लिथिफिकेशन यानी कि जो लिथिफिकेशन की जो प्रोसेस है, जो इनके ब्लॉक यानी टूटने की जो प्रक्रिया है, उसके कारण जो ये सेडामेंट्री रॉक्स होती हैं, उनकी अलग अलग जो उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि विशेषताएँ हमें देखने को मिलती हैं। इवन आफ्टर लिथिफिकेशन और लिथिफिकेशन के बाद ही जो ये विशेषताएँ हैं वो हमें देखने को मिलती हैं। Hence we see a number of layer of varying thickness and sedimentary rocks like sandstone, silt is. हम देखते हैं कि इसी कारण, इसी कारणवश जो सेडामेंट्री जो रॉक्स होती हैं उसमें हम अलग अलग तरीके की जो सतह होती है, अनेक सतहों से बनी हुई वो होती है। यानी कि जो सेडामेंट्री रॉक्स होती हैं उसमें पाए जाने वाले जो मिनरल्स होते हैं वो डिफरेंट टाइप्स की जो लेयर्स होती है, उनकी जो थिकनेस होती है, उसकी जो वैरायटीज़ होती हैं वो थिकनेस लेयर वाइज होती हैं, यानी कि एक के ऊपर एक होती हैं। लेयर में जो उसकी थिकनेस हमें देखने को मिलती है। जो सेडामेंट्री रॉक्स होती हैं वो हमें लेयर लेयर बाय लेयर उनकी जो थिकनेस है वो हमें देखने को मिलती है। Depending upon the mode of formation, अगर हम देखें तो जो निर्माण के आधार पर अगर हम देखें sedimentary rock are classified into three major groups, यानी कि जो सेडामेंट्री रॉक्स होती है अगर हम उसे बनने की प्रक्रिया के आधार पर देखें तो हमें तीन रूप में तीन अलग अलग जो ग्रुप्स होते हैं, तीन जो अलग अलग मेजर ग्रुप्स हैं यानी कि जो समूह है उसमें हम उसे क्लासीफाइड यानी कि वर्गीकृत कर सकते हैं। तो हम कह सकते हैं जो सेडामेंट्री रॉक्स होती है उसके तीन टाइप्स होते हैं। पहला अगर हम देखें मैकेनिकली फॉर्म्ड, यानी कि जो मैकेनिकली बनती है उसे हम मैकेनिकली फॉर्म की सेडामेंट सेडामेंट्री रॉक्स कह सकते हैं। इसके अगर हम जो उदाहरण के रूप में देखें तो देखते हैं sandstone, col conglomerate, limestone, silt, loess, it's the example. इसके एग्जाम्पल हमें देखने को मिलते हैं। इस ये जो सभी प्रकार की जो चट्टानें होती हैं वो मैकेनिकली फॉर्म्ड यानी कि जो यांत्रिक रूप से ये बनती हैं। सेकंड फॉर्म इज़ और ऑर्गेनाइजली फॉर्म, यानी कि जो इसका जो निर्माण का रूप है वो ओरिजिनली ओरिजिनली जो फॉर्म होता है उसमें ये बनती हैं। इसके अगर हम उदाहरण में अगर हम देखें तो Goethite, chalk, limestone, coal, etc. ये इसके मुख्य उदाहरण हमें देखने को मिलते हैं, जिसे हम चूना पत्थर, कोयला, ये सब इसके उदाहरण हैं। Third type is chemical chemically formed, जो केमिकल से बनती हैं, केमिकली फॉर्म्ड होती हैं, वो थर्ड जो सेडिमेंट्री रॉक्स है उसके टाइप में आती हैं। उदाहरण के लिए देखें अपन chert, limestone, halite, potash E T C the some example, ये इसके कुछ उदाहरण हमें देखने को मिलते हैं। तो हमने देखा कि जो सेडिमेंट्री रॉक्स होती हैं उनका जो डेवलपमेंट है वो किस तरीके से डेवलप होती है। सेडामेंट जो सेडामेंट्री जो वर्ड है वो लैटिन लैंग्वेज लैटिन लैंग्वेज का जो वर्ड है उससे डेवलप हुआ है। लैटिन लैंग्वेज में जो सेडामेंट्री रॉक्स जो बना है वो लैटिन भाषा के शब्द सेडिमेंट से बना है, जिसका जो अर्थ होता है, जिसका जो मीन होता है वो होता है सेटलिंग यानी कि व्यवस्थित होना। और जो सेडामेंट्री रॉक्स है ज़्यादातर जो हमारी जो चट्टानें हैं उनके आपस में टूटने के कारण इनका डेवलपमेंट होता है और इसकी जो प्रोसेस होता है उसे हम लिथिफिकेशन कहते हैं। और इसी लिथिफिकेशन के कारण जो सेडामेंट्री रॉक्स को अलग-अलग पार्ट में डिवाइड किया जाता है, उसका क्लासिफिकेशन किया जा सकता है। अलग-अलग जो सेडामेंट्री रॉक्स होती हैं उनकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, उनकी जो विशेषताएं होती हैं वो भी अलग-अलग होती हैं। जो अगर हम देखें तो जो सेडामेंट्री रॉक्स है उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया जाता है। तीन तरीके की सेडामेंट्री रॉक्स बनाई जाती है, मैकेनिकली फॉर्म्ड और ओरिजिनली ओरिजिनली फॉर्म्स और केमिकली फॉर्म्स। तो ये जो अलग-अलग तरीके से जो हमने देखा कि जो कायांतरिक चट्टानें होती हैं, सेडामेंट्री रॉक्स होती हैं, वो किस तरीके से डेवलप होती हैं।